हेलो स्टूडेंट्स, एक बार फिर आपका स्वागत है आपके यूट्यूब चैनल IndiaOldDays में। तो देखिए स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम प्राचीन भारतीय इतिहास के पुरातात्विक स्रोतों के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी कि जो प्राचीन भारतीय इतिहास के साहित्यिक स्रोत हैं उनके बारे में हमने पहले पढ़ लिया है, तो डिटेल से वहाँ पे आप साहित्यिक स्रोत के बारे में जानकारी प्राप्त पहले वाले वीडियो में करें। और इस वीडियो में हम भारतीय इतिहास के पुरातात्विक स्रोतों के बारे में पढ़ेंगे। तो देखिए, पुरातात्विक स्रोत होता क्या है। पुरातात्विक स्रोत है वो जो प्राचीन काल में जो भी, प्राचीन काल से जो भी हमें जो अभिलेख लिखे गए हैं, शिलालेख लिखे गए हैं, स्तंभ लेख लिखे गए हैं, सिक्के हैं, चित्रकला है प्राचीन काल की, या फिर मूर्तिकला है, जो भी चीज़ें हमें अब प्राप्त हो रही हैं जिनसे हम इतिहास के बारे में जानकारी प्राप्त करते हैं, वो ही क्या है, पुरातात्विक स्रोत है, जो हमें आराम से मतलब हम उनको पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, सुन सकते हैं, अर्थात हमें प्रमाण मिले हैं। उस समय के हम अंदाज नहीं लग, लगाते, उस वो प्रमाण मिले, मिले हैं, तो वही क्या है, पुरातात्विक स्रोत है। और प्राचीन भारतीय इतिहास को जानने के लिए जो पुरातात्विक स्रोत हैं ये सबसे ज़्यादा प्रमाणिक हैं, सबसे ज़्यादा सही हैं ये, इनसे हम सही इन्फॉर्मेशन प्राप्त करते हैं और इतिहास के बारे में जानकारी भी प्राप्त करते हैं। तो भारत में पुरातत्व संबंधी कार्य का आरंभ है वह यूरोपियों ने किया था। पुरातत्व के क्षेत्र में अपने अमूल्य योगदान के लिए एलेक्जेंडर कनिंघम को भारतीय पुरातत्व का जनक कहा जाता है। तो कई बार परीक्षा में पूछा जाता है कि भारतीय पुरातत्व का जनक किसे कहा जाता है, वो है एलेक्जेंडर कनिंघम। तो भारतीय पुरातात्विक स्रोत हैं वो कौन कौन से हैं? अभिलेख, शिलालेख, स्तंभलेख, सिक्के, स्मारक और भवन, चित्रकला, मूर्तिकला और उत्खनन से प्राप्त अवशेष। ठीक है, तो यहाँ पर हम सबसे पहले पढ़ते हैं अभिलेखों के बारे में। अभिलेख कहा किसे जाता है, क्या होता है अभिलेख? तो पत्थर अथवा धातु जैसी कोई भी कठोर सतह हो उस पर उत्कीर्ण किए गए पाठन सामग्री को ही क्या कहते हैं हम, अभिलेख कहते हैं। प्राचीन काल से इसका उपयोग हो रहा है। शासक अभिलेखों के द्वारा अपने आदेशों को इस तरह उत्कीर्ण करवाते थे ताकि लोग उन्हें देख सकें एवं पढ़ सकें और अपने आदेश का पालन करवा सकें लोगों से। तो जो राजा अपने आदेश होते थे उनको किसी पत्थर या धातु पर लिखते थे, लिखवाते थे और उनको जनता पढ़ती थी और उन आदेशों का पालन करती थी। यही क्या है, अभिलेख हैं। और ये आधुनिक काल में भी चल रहे हैं, इनका अभिलेखों का उपयोग आधुनिक काल में भी हो रहा है।
तो अभिलेखों के बारे में कई बार प्रश्न परीक्षा में पूछे जाते हैं, उन्हीं को ध्यान में रखते हुए हमने इम्पोर्टेंट नोट्स बनाए और वो हम आपको यहाँ पर बताएंगे। तो सबसे प्राचीन अभिलेख है वह मध्य एशिया का बोगजकोई का अभिलेख है। बोगजकोई का अभिलेख 1400 ईसा पूर्व में लिखा गया तथा इस अभिलेख पर इंद्र, मित्र और वरुण आदि वैदिक देवताओं के नाम मिलते हैं। प्राचीन भारत में सबसे ज़्यादा अभिलेख मौर्य शासक अशोक के मिलते हैं। अशोक के अधिकतर अभिलेख ब्राह्मी लिपि में हैं। अशोक के अभिलेख तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व के हैं। उत्तरी पश्चिमी भारत के कुछ अभिलेख जो अशोक के मिले हैं वो खरोष्ठी लिपि में भी मिले हैं। मास्की, गुर्जरा, निटूर तथा उदयगोलन से प्राप्त अभिलेखों में अशोक के नाम का स्पष्ट उल्लेख है। अर्थात मास्की, गुर्जरा, निटूर, उदयगोलन से जो भी अभिलेख प्राप्त हुए उनमें अशोक नाम मिलता है। इन अभिलेखों से अशोक के धम्म व राजत्व के आदर्श पर भी प्रकाश पड़ता है। लगमान एवं सरेकुना से प्राप्त अशोक के अभिलेख यूनानी और आर्मेनिक लिपियों में मिले हैं, ठीक है ना। तो अशोक के ज़्यादातर जो अभिलेख हैं वो ब्राह्मी लिपि में हैं और उत्तरी पश्चिमी भारत के कुछ अभिलेख अशोक के मिले हैं वो खरोष्ठी लिपि में मिले हैं। और जैसे कि लगमान और सरेकुना से प्राप्त जो अशोक के अभिलेख है वो यूनानी और आर्मेनिक लिपियों में मिले हैं। सर्वप्रथम अठारह ईस्वी में जेम्स प्रिंसेप ने ब्राह्मी लिपि में लिखित अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था। दारा से प्रभावित होकर अशोक ने अभिलेख प्रचलित किए थे। सर्वाधिक अभिलेख मैसूर से मिले हैं। प्रारंभिक अभिलेख प्राकृत भाषा में है जो गुप्त काल के पहले के हैं और गुप्त और गुप्तोत्तर काल के जो अभिलेख हैं वो संस्कृत भाषा में मिले हैं। यवन राजदूत हेलियोडोरस का बेसनगर, बेसनगर कहाँ पर? विदिशा में। तो यवन राजदूत हेलियोडोरस का बेसनगर से प्राप्त गरुड़ स्तंभ लेख में दूसरी शताब्दी ईसा पूर्व में भारत में भागवत धर्म के विकसित होने के साक्ष्य मिलते हैं। मध्य प्रदेश के एरण से प्राप्त वाराह प्रतिमा पर हूण राज तोरमाण के लेखों का विवरण है। पर्सिपोलिस और बहिस्तून अभिलेखों से ज्ञात होता है कि ईरानी सम्राट दारा ने सिंधु घाटी को अधिकृत कर लिया था, अर्थात जीत लिया था।
अभिलेखों में भारतवर्ष का उल्लेख हाथी गुम्फा अभिलेख में, रेशम बुनकरों की जानकारी मंदसौर अभिलेख से तथा सती प्रथा के साक्ष्य भानुगुप्त के एरन अभिलेख से मिलते हैं। तो यहाँ पर हमने अभिलेखों के बारे में जो इम्पोर्टेंट सूचना थी वो देखी। अब हम देखते हैं शिलालेखों के बारे में। तो जो पुरातात्विक स्रोत शिलालेख हैं उसके उससे शिलालेखों से हम इतिहास के बारे में कैसे जानकारी प्राप्त करते हैं, क्या-क्या जानकारियाँ प्राप्त करते हैं और शिलालेख होता क्या है। तो देखिएगा, शिलालेखों का अध्ययन एपिग्राफी कहलाता है। किसी पत्थर या चट्टान पर खोदी गई लिखित रचना को ही शिलालेख कहा जाता है। शिलालेख का अर्थ होता है पत्थर पर लिखा हुआ, ठीक है। तो शिलालेख का अर्थ क्या है? पत्थर पर लिखा हुआ। और इसको इंग्लिश में या अंग्रेजी में इसको पेट्रोग्राफी कहा जाता है। पत्थरों पर या गुफाओं की पथरीली दीवारों पर जब कोई लिखित रचना की जाती है तो इसे शिलालेख कहा जाता है तथा पत्थरों पर लिखने की कला शिलालेखन कहलाती है। शिला का अर्थ होता है पत्थर या चट्टान, और जब लेख शब्द इससे जुड़ जाता है तो ये क्या हो जाता है? शिलालेख। शिलालेख शब्द सम्राट अशोक द्वारा पत्थरों तथा चट्टानों पर छोड़े गए लिखित मानव आदर्शों के मिलने के बाद से प्रचलित हुआ है। सम्राट अशोक के शिलालेख इतिहास की एक स्पष्ट छवि उकेरते हैं तथा एक अहम ऐतिहासिक दस्तावेज माने जाते हैं। तो अशोक के जो शिलालेख हैं वो हम आगे के वीडियो में पढ़ेंगे। अब देखिएगा स्तंभ लेख। तो स्तंभ लेख होता क्या है? स्तंभ लेख वे लेख हैं जिनको किसी खुले स्थान पर पत्थर पर उत्कीर्ण किया जाता था। शिला मतलब सिल, यानी एक तरह से चौकोर आकार के श्यामपट की तरह जिस पर हम आज भी हम लिखते हैं, लेकिन वे लेख चिरकाल तक विचारों व विचारधारा को सुरक्षित करने के लिए लिखे जाते थे, जैसे अशोक के सात स्तंभ लेख। और ये अशोक के सात स्तंभ लेख हम आगे के वीडियो में पढ़ेंगे। अब अगला स्रोत आता है पुरातात्विक स्रोत में सिक्के। तो सिक्कों के अध्ययन को मुद्रा शास्त्र कहते हैं। प्राचीनतम सिक्के आहत सिक्के अर्थात पंचमार्क के सिक्के कहलाते हैं। इन्हीं सिक्कों को साहित्य में कासार्पण भी कहा गया है। ये सिक्के पांचवी शताब्दी ईसा पूर्व के हैं। इन सिक्कों पर पेड़, मछली, सांड, हाथी, अर्धचंद्र आदि आकृतियां उत्कीर्ण हैं। आहत मुद्राओं की सबसे पुरानी निधियां पूर्वी उत्तर प्रदेश और मगध में प्राप्त हुई हैं। पुराने सिक्के तांबा, चांदी, सोना और सीसा धातु के बनते थे।
आरंभिक सिक्के चांदी के हैं, सबसे जो आरंभिक सिक्के हैं वो है चांदी के। तो 206 ईसा पूर्व से लेकर 300 ईस्वी तक के भारतीय इतिहास का ज्ञान हमें मुख्य रूप से मुद्राओं की सहायता से ही प्राप्त होता है। अब देखिएगा 206 ईसा पूर्व से लेकर जो 300 ईस्वी तक के भारतीय इतिहास का ज्ञान है वो तो हमें मुद्राओं से ही प्राप्त होता है। इससे पहले के जो सिक्के हैं वो उन पर लेख नहीं मिलता है और उन पर जो चिन्ह बने हैं वो भी ठीक ठाक नहीं हैं। ये सिक्के हमने पहले भी बताया, आहत सिक्के हैं, पंचमार के सिक्के हैं। धातु के टुकड़ों पर ठप्पा मारकर बनाई गई बुद्धकालीन आहत मुद्राओं पर जैसे पेड़, मछली, सांड, हाथी, अर्धचंद्र आदि वस्तुओं की आकृतियां होती थी। और बाद के सिक्कों पर राजाओं और देवताओं के नाम तथा तिथियां भी मिलती हैं। अब जैसे मैं आपको यहाँ पर बताऊंगी कि कई एग्जाम्पल दूंगी यहाँ पर जो जिनके जिनके जिन राजाओं के सिक्कों से हमें उनके बारे में, उनके धर्मों के बारे में पता चलता है। तो इस प्रकार की मुद्राओं के आधार पर अनेक राजवंशों के इतिहास का पुनर्निर्माण संभव हो सका है। विशेषकर उन हिंद यूनानी शासकों के इतिहास की जानकारी जो उत्तरी अफगानिस्तान से भारत पहुंचे थे। शासकों की अनुमति से संघ अर्थात श्रेणियों ने भी, ने भी क्या करा, सिक्के चलाए थे। सर्वाधिक मात्रा में, मात्रा में मुद्राएं हैं वो मौर्योत्तर काल में मिली हैं। और जो मौर्योत्तर काल में जो मुद्राएं मिली हैं वो सीसा, पोटीन, तांबा, कांसा, चांदी तथा सोने की हैं। इसी प्रकार जैसे कुषाण शासक हैं उन्होंने सबसे ज़्यादा सोने के सिक्कों में शुद्धता वाले सर्वाधिक सोने के सिक्के चलाए, यानी शुद्ध सोने के सिक्के सबसे ज़्यादा किसने चलाए, कुषाण शासकों ने। और सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के किसने चलाए, वो हैं गुप्त शासक। तो सबसे ज़्यादा शुद्धता वाले सोने के सिक्के तो हैं कुषाण शासकों के, और सबसे ज़्यादा मात्रा में सोने के सिक्के हैं वो है गुप्त शासकों के। कनिष्क के सिक्कों से उसका बौद्ध धर्मावलंबी होना हमें पता चलता है। इसी प्रकार समुद्रगुप्त के कुछ सिक्के हैं उन पर यूप, यूप क्या होता है, यज्ञ स्तंभ वो बना हुआ है, और उसके कुछ सिक्कों पर अश्वमेघ पराक्रम शब्द उत्कीर्ण है और समुद्रगुप्त को वीणा बजाते हुए भी सिक्कों पर दिखाया गया है। अब जैसे कि इंडो यूनानी तथा इंडो सीथियन शासकों के इतिहास के मुख्य स्रोत सिक्के ही हैं। चंद्रगुप्त द्वितीय की व्याघ्र शैली की चांदी की मुद्राओं में उसके द्वारा पश्चिमी भारत के शकों पर विजय सूचित होती है। सातवाहन शासक सातकर्णी की एक मुद्रा पर जलपोत अंकित होने से उसके द्वारा समुद्र विजय का अनुमान हम लगाते हैं।
सातवाहनों ने सीसा के सिक्के चलाए। ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि भाई शीशे के जो सिक्के हैं वो किसने चलाए थे? वो हैं आपके सातवाहन। गुप्त शासकों ने सर्वाधिक सोने के सिक्के चलाए, ठीक है। तो सर्वाधिक सोने के सिक्के किसने चलाए? गुप्त शासकों ने चलाए। भारत में सर्वप्रथम सोने की मुद्रा का प्रचलन इंडो बैक्ट्रियन ने किया था। तो भारत में सबसे पहले सोने की मुद्रा का प्रचलन किसने किया था? इंडो बैक्ट्रियन ने किया था। सर्वाधिक सिक्के मौर्योत्तर काल के मिले हैं। आरंभिक सिक्कों पर चिन्ह मात्र मिलते हैं, लेकिन बाद के सिक्कों पर राजाओं और देवताओं के नाम तथा तिथियां भी उल्लेखित हैं। सर्वप्रथम लेख वाले सिक्के इंडो ग्रीक शासकों यानी हिंद यूनानी शासकों के स्वर्ण सिक्के हैं। पकाई मिट्टी के बने सिक्कों के सांचे ईसा की आरंभिक तीन सदियों के हैं। इनमें से अधिकांश सांचे कुषाण काल के हैं। और देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया कि भाई सबसे ज़्यादा शुद्धता वाले सोने के सिक्के किसने चलाए थे? कुषाण शासकों ने। और सबसे ज़्यादा सोने के सिक्के किसने चलाए थे? गुप्त शासकों ने। क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है, आप इसको बार बार याद करिएगा, पढ़िएगा इस चीज़ को आप। अब देखिए स्मारक एवं भवन। तो स्मारक एवं भवन प्राचीन काल के महलों एवं मंदिरों की शैली से वास्तुकला का हमें ज्ञान होता है। वास्तुकला है उस टाइम पे कैसे मंदिर बनते थे, कैसे भवन बनते थे, इन सब के बारे में हम उस समय की जो स्मारक हैं और भवन हैं उनको देख के हम पता चलाते हैं उस समय की वास्तुकला का। उत्तर भारतीय मंदिरों की कला शैली नागर शैली कहलाती। तो, तो शैलियाँ वास्तुकला की कौन कौन सी शैली थी? नागर शैली, द्रविड़ शैली और एक थी बेसर शैली, ठीक है ना। तो उत्तर भारतीय मंदिरों की कला शैली थी नागर शैली, दक्षिण भारतीय मंदिर कला द्रविड़ शैली कहलाती थी और दक्षिणापथ के जो मंदिर हैं वो बेसर शैली के मंदिर हैं। जो बेसर शैली में क्या था? बेसर बेसर शैली में नागर शैली और द्रविड़ शैली दोनों का मिक्सअप था। मंदिरों, स्तूपों, विहारों से तत्कालीन धार्मिक विश्वासों की जानकारी भी हमें प्राप्त होती है। अब अगला साक्ष्य आता है चित्रकला। तो अजंता के चित्रों में माता और शिशु के चित्र तथा मरणासन राजकुमारी जैसे चित्र हैं, वो गुप्तकालीन कला और तत्कालीन जीवन के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं।
अगला साक्ष्य जो पुरातात्विक स्रोत है वो अगला जो मुहर है उसके बारे में हम पढ़ेंगे। हड़प्पा और मोहनजोदड़ो से प्राप्त मुहरों से तत्कालीन धार्मिक स्थिति ज्ञात होती है। इसी प्रकार बसाड़ से प्राप्त मिट्टी की मुहरों से व्यापारिक श्रेणियों की जानकारी मिलती है। और अगला जो पुरातात्विक स्रोत है वो है मूर्तिकला। तो देखिएगा, मूर्तियों की निर्माण शैली में गांधार शैली की, गांधार कला की शैली पर विदेशी प्रभाव दिखता है, जबकि मथुरा कला की शैली पर पूर्णतया स्वदेशी प्रभाव दिखाई देता है। तो मूर्ति कला है वो दो प्रकार की थी, एक तो गांधार शैली थी, एक थी मथुरा कला शैली। तो मथुरा कला शैली थी उस पर तो पूरा का पूरा भारतीय जो कलाकार है उनका ही प्रभाव दिखाई देता है, जबकि गांधार शैली है उन पर विदेशी कलाकारों का प्रभाव हमें दिखाई देता है। एग्जाम्पल के तौर पर हम देख भी सकते हैं, कश्मीर के नवपाषाणिक पुरास्थल बुर्ज होम से गर्तावास का साक्ष्य मिला है, जिनसे उतरने के लिए सीढ़ियां होती थी। कुषाण काल व गुप्तोत्तर काल में जो मूर्तियां बनाई गई उनसे जनसाधारण की धार्मिक आस्थाओं और मूर्तिकला का पता चलता है। प्राचीन भारत में कुषाण काल से मूर्तियों का निर्माण प्रारंभ हुआ था। भरहुत, बोधगया और अमरावती की मूर्तिकला में जनसामान्य के जीवन की दशा ज्ञात होती है। अब देखिए, पुरातात्विक स्रोतों में एक एक स्रोत उत्खनन से प्राप्त अवशेष भी आते हैं। वो क्या क्या है? पाकिस्तान में सोहन नदी घाटी में उत्खनन से प्राप्त पूरा पाषाण युग के पत्थरों के खुरदरे हथियारों से पता लगाया गया कि भारत में चार लाख से दो लाख वर्ष पूर्व मानव रहता था। दस हजार से छह हजार वर्ष पूर्व वह कृषि कार्य, पशुपालन, कपड़ा बुनना, मिट्टी के बर्तन बनाना तथा पत्थर के औजार बनाना सीख गया। गंगा यमुना दोआब में पहले काले और लाल मृदभांड और भूरे रंग के मृदभांड प्राप्त हुए हैं। मोहनजोदड़ो में 500 से अधिक की संख्या में मुहरें प्राप्त हुई हैं, जो हड़प्पा संस्कृत के निवासियों की धार्मिक विश्वासों के बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। बसाड़, बसाड़ क्या था? आरंभिक वैशाली। तो बसाड़ से 274 मिट्टी की मुहरें मिली हैं। कौशाम्बी के उत्खनन कार्य में उद्यान का राज प्रासाद तथा घोषिता राम नामक एक विहार मिला है। अतरंजी खेड़ा की खुदाइयों से पता चलता है कि देश में लोहे का प्रयोग ईसा पूर्व एक हजार के लगभग शुरू हो गया था। दक्षिण भारत में अरिकामेडु नामक स्थल की खुदाई से रोमन सिक्के तथा दीप का टुकड़ा और बर्तन आदि मिले हैं। ठीक है, तो इससे स्पष्ट होता है कि ईसा की आरंभिक शताब्दियों में रोम तथा दक्षिण भारत के मध्य घनिष्ठ व्यापारिक संबंध था।
तो इन पुरातात्विक स्रोतों से हम पता लगा लेते हैं कि भाई पहले जो प्राचीन काल था उस समय कौन सा धर्म था, कौन सा राजा था, कौन से राजा के पास कितना धन था, किस प्रकार से लोग अपना जीवन यापन करते थे, उस समय का कैसा समाज था, किन किन देशों के साथ हमारे व्यापारिक संबंध थे, इन सब के बारे में हम पुरातात्विक स्रोतों से पता लगाते हैं। तो धन्यवाद। यहाँ पर हमने पुरातात्विक स्रोतों के बारे में पढ़ा है और आगे भी हम इसी प्रकार से नए नए वीडियोज़ इतिहास के बारे में आपको दिखाएंगे। तो हमारे YouTube channel India old age को आप सब्सक्राइब करें ताकि आपको नई नई इन्फॉर्मेशन मिल सके और आप हमें Facebook पे लाइक और फॉलो कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और हमारे WhatsApp पे बने जो ब्रॉडकास्ट चैनल है उससे आप जुड़ सकते हैं। आप हमें कोई इतिहास से संबंधित कोई प्रश्न भी पूछ सकते हैं। तो धन्यवाद।